नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi, एक और इंपॉर्टेंट वीडियो में आपका स्वागत है। ये वीडियो इंपॉर्टेंट किस किस रिस्पेक्ट में है? तो magnetic field of the earth. अगर आपको magnetic field of the earth समझना है, हालांकि ये मैंने magnetism का कंसेप्ट आपको पहले समझाया है, उसमें बहुत डीप में नहीं जाऊंगा, बट उसके रिस्पेक्ट में वीडियो इंपॉर्टेंट है। तो ज्योग्राफी आ जाती है यहाँ पे, प्लस ये magnetic field of the earth को भांपने की जो जानवरों की कैपेसिटी होती है, जैसे बर्ड्स की, टॉर्टोइज की, व्हेल्स की, इसको यहां पे समझने की कोशिश करेंगे। तो कैसे एनिमल्स और बर्ड्स अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के दम पे डायरेक्शन को जानने की कोशिश करते हैं। क्या इंसानों के अंदर ये काबिलियत होती है? इसके ऊपर भी बहुत सी स्टडीज हुई हैं। तो आदमी के सर के स्कैल्प के ऊपर कुछ थोड़े बहुत इंस्ट्रूमेंट्स लगा के पास में मैग्नेटिक फील्ड पास करा के देखा गया कि सर की जो अल्फा वेव्स हैं वो कैसे काम कर रही हैं। तो इस प्रकार की कुछ स्टडीज को भी मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। यानी जानवर्स पे, ह्यूमंस पे मैग्नेटिक फील्ड का कितना इफेक्ट आता है, मैग्नेटिक फील्ड से किस हद तक ये जानवर और बर्ड्स अपने डायरेक्शन को डिसाइड कर सकते हैं, इन सब चीजों को देखेंगे। और किस हद तक हमारा मैग्नेटिक फील्ड एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कर रहा है, इसको भी यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। काफी बड़ा होलिस्टिक सा टॉपिक है ये। तो मैग्नेटिक रिप्रेजेंटेशन के बारे में यहाँ पे बात होगी, मैग्नेटिक रिसेप्शन ह्यूमंस में कितना है इसके बारे में बात होगी, एनिमल्स मैग्नेटिक फील्ड्स का प्रयोग कैसे करते हैं, बर्ड्स नेविगेट कैसे करती हैं, अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड किस हद तक बदल रहा है, इन सब चीजों को हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो सबसे बेसिक इंफॉर्मेशन मैं आपको बता दूं, अगर मान लीजिए एक मैग्नेट है, ये बार मैग्नेट, ये इसका नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, तो कुछ इस टाइप से आपकी मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस निकल के जाती हैं, ठीक है भाई। तो ये आपको अर्थ दिख रहा है, इस अर्थ का ज्योग्राफिक नॉर्थ पोल के पास में ही होता है नॉर्थ मैग्नेटिक पोल। देखिए ज्योग्राफिक नॉर्थ पोल और नॉर्थ मैग्नेटिक पोल ये सेम नहीं है, अलग-अलग होते हैं। नॉर्थ मैग्नेटिक पोल सालाना बदलता रहता है, पहले 9 किलोमीटर प्रति ईयर की स्पीड से बदलता था, 50 किलोमीटर प्रति ईयर की स्पीड से बदलता है। अर्थ के अंदर जो मैग्नेट है ना, उसको आप कुछ इस तरीके से समझ सकते हो, अर्थ के जिसका नॉर्थ पोल आपको इधर नजर आएगा, साउथ पोल इधर नजर आएगा, इसलिए जो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स निकल रही है वो ऐसे जा रही है इस डायरेक्शन के साथ। समझ गया बात को? तो अर्थ के अंदर का जो मैग्नेट है वो ऐसा है जिसमें नॉर्थ पोल इधर है और साउथ पोल इधर है, इस बात को याद रखिएगा। हालांकि ज्योग्राफिक नॉर्थ पोल वाला जो पोल बनता है उसको नॉर्थ मैग्नेटिक बोलते हैं, ज्योग्राफिक साउथ के पास जो बनता है उसको साउथ मैग्नेटिक बोलते हैं। टेक्निकली देखा जाए अगर मैग्नेट के हिसाब से देखोगे तो साउथ पोल पहुंच रहा है इस मैग्नेट का कहां पे, ज्योग्राफिक नॉर्थ पोल के पास, और इस मैग्नेट का नॉर्थ पोल पहुंच रहा है ज्योग्राफिक साउथ पोल के पास, लेकिन फिर भी ज्योग्राफिक नॉर्थ पोल वाले को मैग्नेटिक नॉर्थ पोल ही कहा जाता है, तो उसमें कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। चलते हैं आगे। यहां पे बात क्या की जा रही है भाई, मैग्नेटिक सेंस। जो माइग्रेटरी बर्ड्स होती हैं उनके अंदर मैग्नेटिक क्लूज होते हैं। ये जो माइग्रेटरी बर्ड्स होती हैं जो एक जगह से दूसरी जगह ऑन द मूव होती हैं, इनकी मैग्नेटिक क्लूज होते हैं, मतलब ये magnetism के, अर्थ के magnetism के बेसिस पे ये डिसाइड करती है कि हमको किस तरफ जाना है। और भी क्लूज होते हैं इनके पास, जैसे कि स्टार के साइन, लाइट का पोलराइजेशन, सन की पोजीशन, इन सब चीजों के दम पे ये बर्ड्स डिसाइड करती हैं कि हमको किस तरफ जाना है। लेकिन magnetism एक बहुत मेजर रोल प्ले करता है, अर्थ का magnetism. तो इनको कैसे पता चलता है कि भाई अगर सर्दियां आ रही हैं तो जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है उनको नॉर्दर्न लैटिट्यूड से साउथ की तरफ आना है, जो साउदर्न हेमिस्फीयर में बर्ड्स हैं उनको साउदर्न लैटिट्यूड से नॉर्थ की तरफ आना है। सर्दियों में उनको कैसे पता चलेगा डायरेक्शन, और जब ऑब्वियसली बात है गर्मियां आने वाली होंगी तब उनको कैसे पता चलेगा डायरेक्शन, चूंकि गर्मियों के समय पे इक्वेटर की तरफ या ट्रॉपिकल रीजन की तरफ जो बर्ड आई थी वो वापस टेम्परेट रीजन की तरफ जाएंगी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। तो ये सब उनको कैसे पता चलता है? ये मैग्नेटिक फील्ड फॉर ओरिएंटेशन से इनको पता चलता है। और सिर्फ बर्ड्स का नहीं है, सैलामेंडर्स, फ्रॉग, ये लोग भी मैग्नेटिक फील्ड ऑफ ओरिएंटेशन का मदद करते हैं अपने पास का शोर ढूंढने के लिए, अपने पास का पानी ढूंढने के लिए, अगर इनको कोई डेंजर लगता है तो। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया, बिल्कुल कर दीजिए। साइंस के फील्ड में ये बेसिकली ये जो वीडियो है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एनवायरनमेंट और ecology के साथ भी थोड़ी थोड़ी कनेक्ट होती है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इन वीडियोस को शेयर करोगे तो मुझे फायदा होगा। चूंकि देखिए इस तरीके की वीडियोस में कोई मसाला तो होता नहीं है, प्योर नॉलेज होती है, तो समझने के लिए दिमाग चाहिए होता है, तो बहुत कम लोग ऑलरेडी ऐसी वीडियोस देखते हैं, ज़्यादातर लोग शॉर्टकट्स ढूंढते हैं, ये शॉर्टकट टाइप की वीडियो नहीं है। तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर करिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डाउट का जवाब दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ आपको वहां पे मिल जाएगी। फिर आगे बात करते हैं, देखिए हमारे साइंटिस्ट ने बहुत सारे बिहेवियरल एक्सपेरिमेंटल किए हैं। बिहेवियरल एक्सपेरिमेंटल मतलब बर्ड्स के ऊपर आप कह सकते हो कि चिप्स लगा देना, टॉर्टोइज, जितने भी अलग अलग प्रकार के जानवर होते हैं, इवन ह्यूमंस के ऊपर चिप्स लगा के ये जानने की कोशिश की गई कि ये जो जानवर है और ये जो ह्यूमंस हैं वो चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड के साथ या अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के साथ किस प्रकार से रिएक्ट करते हैं। जैसे कि एक इवेंट होता है माइग्रेटरी अनरस्ट, जिसको बोला था जुगुंग रूहे। कुछ नहीं होता जब भी माइग्रेटरी सीजन शुरू होने वाला होता है, जैसे मान लीजिए सर्दी आने वाली है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में या गर्मी आने वाली है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, तो सर्दी आने वाली है तो पोलर इलाकों में जो बर्ड्स हैं वो ट्रॉपिकल और इक्वेटोरियल इलाकों की तरफ बढ़ेंगी, मतलब बढ़ना शुरू होंगे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। और जब सर्दी आने वाली है तो ऑब्वियसली जब गर्मी आने वाली है तो अगर गर्मी आने वाली है तो वो ट्रॉपिकल और इक्वेटोरियल एरिया से वापस पोलर एरिया की तरफ उड़ना शुरू होंगी। तो ये जो उड़ने का समय आता है ना, उस समय पे इन बर्ड्स के अंदर एक माइग्रेटरी अनरेस्ट आता है, इसको बोलते हैं जुगुन रूहे। मतलब इनको जल्दी होती है कि भाई हमको ट्रेवल करना ही करना है। तो घूमने फिरने का शौक केवल इंसानों को नहीं है, ये चिड़िया और जानवरों को भी है। लेकिन इनके घूमने फिरने का शौक आता है किसके, वेदर के पैटर्न से, और वेदर के बदलते पैटर्न के साथ ये मैग्नेटिक फील्ड की मदद करके अपने डायरेक्शन में उड़ के जाते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये कि अगर मैग्नेटिक फील्ड बदल जाता है तो ऑब्वियस सी बात है इन बर्ड्स के फ्लो करने का डायरेक्शन भी बदल जाएगा। तो यहां पे मैग्नेटिक फील्ड किस हद तक एक पर्टिकुलर जानवर को एग्जैक्ट लोकेशन जाने का रास्ता दिखाएगी, इस बात के ऊपर एक बहुत बड़ा डाउट है। एक पढ़ाई यहां पे है, एक फील्ड ऑफ स्टडी कह लीजिए, मैग्नेटो रिसेप्शन।
मैग्नेटो रिसेप्शन क्या है? It is a sense which allows an organisms to detect a magnetic field to perceive direction, altitude और लोकेशन। मतलब मैग्नेटिक फील्ड का प्रयोग करके वो किस डायरेक्शन में जा रहा है जानवर, किस एल्टीट्यूड पे है और किस लोकेशन पे है, ये पता कर ले अगर कोई जानवर, वो बर्ड हो सकता है, टॉर्टोइज हो सकता है, वेल्स हो सकते हैं, इसको बोला जाता है मैग्नेटो रिसेप्शन। ठीक है भाई, बहुत अलग-अलग प्रकार के जानवरों में इस प्रकार की जो सेंसरी एबिलिटीज हैं वो पाई जाती हैं, जैसे चिड़ियों में पाई जाती हैं, बीज में, वेल्स में, टर्टल्स में। ये जाने जाते हैं कि ये अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड का प्रयोग करके अपने बिहेवियर को नेविगेशन में इस्तेमाल करते हैं। ठीक है भाई, ऐसा बोला जाता है कि मैग्नेटो रिसेप्शन की जो क्वालिटी होती है ना, ये कुछ इंट्रासेल्यूलर स्ट्रक्चर्स में भी पाई जाती है। जो एनिमल्स के अंदर इंट्रासेल्यूलर स्ट्रक्चर्स होते हैं वहां पे मैग्नेटो रिसेप्शन की क्वालिटी पाई जाती है। ये अलग बात है कि आज तक 100% सर्टेनिटी के साथ कभी हम ये नहीं पता कर पाए हैं कि किसी एक पर्टिकुलर जानवर के अंदर 100% मैग्नेटो रिसेप्टिव ऑर्गन है या नहीं है। This is still a field of study. Magneto reception को ह्यूमंस में भी टेस्ट किया गया, तो बहुत सारे ह्यूमंस के चारों तरफ इलेक्ट्रिक कॉइल्स बांध के उनके सर के ऊपर स्कैल्प पे आपका कुछ मेटल डिप्स, डिस्क और इलेक्ट्रोड्स लगा के एक ईईजी टेस्ट किया गया, जिसको आप बोलते हो इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम। और इस टेस्ट के थ्रू पता किया गया कि एक ह्यूमन ब्रेन कैसे, आप कह सकते हो कि रिएक्ट करता है टुवर्ड्स अ मैग्नेटिक फील्ड। देखिए ह्यूमन ब्रेन्स के अंदर एक चीज होती है अल्फा पावर। अल्फा पावर क्या होता है? जब भी आप किसी पर्टिकुलर चीज की तरफ फोकस कर रहे हो, जब भी आपका दिमाग बहुत ज्यादा किसी पर्टिकुलर चीज की तरफ फोकस कर रहा है, तो किस हद तक आपका दिमाग उस पर्टिकुलर चीज पे फोकस कर पाएगा, ये बहुत हद तक आपकी अल्फा पावर पर डिपेंड करता है। जब आपके चारों तरफ बहुत ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड होगा ना, तो आपके ब्रेन का अल्फा पावर ड्रॉप करना शुरू कर देगा। मतलब अगर आप बहुत ही ज्यादा दिमाग से कोई पेपर लिख रहे हो या यूपीएससी मेंस दे रहे हो या अपने बोर्ड के एग्जाम दे रहे हो, और मैग्नेटिक फील्ड अगर आपके दिमाग के साथ इंटरफेयर कर रहा है, तो आपके फोकस करने की काबिलियत एट दैट पर्टिकुलर टाइम कम हो जाएगी। समझ गए फ्रेंड्स? तो मैग्नेटिक फील्ड सीधे सीधे आपके दिमाग की अल्फा पावर के साथ इंटरफेरेंस करता है, ये टेस्ट के थ्रू प्रूव किया गया है। अब थोड़ा यहाँ पे डिटेल में भी घुस रहे हैं, बहुत ज्यादा डिटेल में तो मैं आपको बताऊंगा नहीं, उतना इंपॉर्टेंट नहीं। जैसे थ्योरीज है मैग्नेटो रिसेप्शन की, पहली थ्योरी, दूसरी थ्योरी। पहली थ्योरी में मतलब बेसिकली एक एनिमल में मैग्नेटो रिसेप्शन किस प्रकार से काम करता है उसकी अलग-अलग तीन थ्योरीज हैं। तो पहली थ्योरी क्या है? पहली थ्योरी में मैग्नेटिक मिनरल्स इन्वॉल्व होते हैं। तो जो बैक्टीरिया होता है, फाइटोप्लैंक्टन होता है, ये बायोलॉजिकल मैग्नेटाइट क्रिस्टल्स प्रोड्यूस करते हैं, जिससे वो अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड को सेंस कर सकते हैं। रिसर्चर्स का मानना है कि जो बर्ड्स हैं उनकी बीक्स में ये मैग्नेटिक मिनरल्स होते हैं। दूसरी थ्योरी है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की। तो भाई कहीं ना कहीं जो इलेक्ट्रिक चार्जेस होते हैं उसके प्रति सेंसिटिव होते हैं ये एनिमल्स, और अपनी इंटरनल सेल्यूलर एक्टिविटी और न्यूरल मैकेनिज्म यानी जो उनका नर्व सिस्टम होता है उसके थ्रू ये अपनी इलेक्ट्रोरिसेप्टिविटी को मैग्नेटिक सेंसिटिविटी के साथ जोड़ पाते हैं।
तीसरी थ्योरी और कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पे बायोकेमिकल रिएक्शन हो रही है, जहाँ पे रेडिकल पेयर्स प्रोड्यूस होते हैं, कुछ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो क्वांटम इंटेंगल्ड मॉलिक्यूल्स के साथ लगातार इंटरफेयर करते हैं। यहाँ पे एक एलिमेंट बन के आता है क्रिप्टोक्रोम्स, ठीक है भाई। ये जो क्रिप्टोक्रोम्स होते हैं they are basically responsible for magneto reception in birds, ठीक है। कुछ बर्ड्स को कहते हैं कि इनकी आँखों में होता है क्रिप्टोक्रोम्स। तो ये अलग-अलग प्रकार के थ्योरीज है मैग्नेटो रिसेप्शन के। एज अ जर्नलिस्ट हमको इसमें उतना घुसने की जरूरत नहीं है। ठीक लगा तो मैंने आपके लिए यहाँ पे इंक्लूड कर दिया। कोई बहुत ही ज्यादा थीसिस करने में इंटरेस्टेड रहता हूँ, हालाँकि किसी को इतनी थीसिस में इंटरेस्ट नहीं होता है। आगे बात की जाए तो जैसा कि हमने बोला कि भाई एनिमल्स यूज करते हैं मैग्नेटिक फील्ड को, थोड़ा और डिटेल में देखते हैं कैसे करते हैं। तो bees, animals like mole, rats, mammals, migratory animals like birds, whales, ये सब मैग्नेटिक फील्ड का प्रयोग करते हैं। दो प्रकार की इंफॉर्मेशन मिलती है अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड से इन जानवरों को। पहली तो इंफॉर्मेशन मिलती है डायरेक्शनल और कंपास इंफॉर्मेशन, कि ये मैग्नेटिक फील्ड के दम पे बस इतना पता करते हैं कि इनको उड़ के किस तरफ जाना है, बस, समझ गए। तो मैग्नेटिक फील्ड से अपनी एक एक्टिविटी के थ्रू, अपनी एक काबिलियत के थ्रू बस ये इतना मालूम कर रहे हैं कि इनको उड़ के कहां जाना है, ठीक है भाई। लेकिन बात यह है कि सिर्फ आप एक डायरेक्शन के दम पे और एक, एक स्लाइट कॉम्पस के दम पे आप ये नहीं जान सकते हैं कि एग्जैक्ट लोकेशन क्या है जहां पे आपको पहुंचना है। समझ गए आप बात को? अब देखिए, एक जानवर उड़ के जा रहा है, उसको एक बेसिक डायरेक्शन पता है कि उसको इस डायरेक्शन में जाना है, अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के हिसाब से वो डायरेक्शन डिसाइड करता है। लेकिन वो डायरेक्शन एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से चेंज भी हो सकता है। जैसे कि एक सी टर्टल है, अभी सी टर्टल ओशन में माइग्रेट कर रहा है, बहुत लंबे डिस्टेंस में जा रहा है, बीच में ओशन करंट्स आ गई, तो उन ओशन करंट्स के चलते ये जो सी टर्टल है ये अपनी डायरेक्शन से भटक जाएगा। उसी प्रकार से जो माइग्रेटरी बर्ड होंगी ये विंड से भटक सकती हैं। तो ये जो भटकने वाला फैक्टर है इसको कैसे कंपनसेट किया जाता है? Exact navigation to the geographic position जहां पे उस पर्टिकुलर बर्ड को पहुंचना, वो वहां कैसे पहुंचती है। दो चीजें हैं दोस्तों, मैं आपको एक चीज बता दूं। ये जो बर्ड्स होती हैं ना, ये नॉर्मल कर केसेस में जहां पे इनको पहुंचना होता है ये पहुंच ही जाती हैं। अगर मैग्नेटिक फील्ड ही बदल जाए तो बात अलग है, लेकिन ये जो एक्सटर्नल फैक्टर्स है ना, जैसे कि आपका ओशन करंट्स हो गए, जैसे कि आपका विंड्स हो गए, ये कहीं ना कहीं इन जानवरों को ज्यादा नहीं इफेक्ट कर पाती हैं। तो बेसिकली इसका मतलब क्या है? बेसिकली इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं इन जानवरों के अंदर एक ऐसा मैग्नेटिक मैप है जिसके दम पे प्रिसाइजली ये इस बात को पता कर पाते हैं कि इनकी एग्जैक्ट ज्योग्राफिकल लोकेशन कहाँ है जहां इन्हें पहुंच। जैसे कि हम लोगों ने एक सिस्टम इजाद किया है ना, जिसको आप बोलते हो ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, जिसमें हम एग्जैक्टली पता कर सकते हैं कि हमको जाना कहाँ है, ठीक है, एक पर्टिकुलर लोकेशन के कोऑर्डिनेट्स के हिसाब से। उसी प्रकार से इन जानवरों के दिमाग में इनके पास एक कंपास, एक डायरेक्शनल एबिलिटी तो है ही अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के बेसिस पे, प्लस इनके अंदर कुछ ऐसी आप कह सकते हो एबिलिटीज भी है, जिससे ये अपने दिमाग में या अपने सेंसरी वर्जन में एक मैग्नेटिक मैप बना लेते हैं और ये मैप इनको प्रिसाइसली बता देता है कि इनको पहुँचना कहाँ कहाँ पे। ठीक है भाई। और इन मैप्स के दम पे जो चिड़ियाएँ होती हैं, जो बर्ड्स होती हैं, वो अपने एनुअल माइग्रेशन फ्लाईवेज को डिसाइड करती हैं। ठीक है भाई। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो बर्ड्स होती हैं वो विंटर के समय पे साउथ फ्लाई करती हैं, साउदर्न हेमिस्फीयर में वो विंटर के समय पे नॉर्थ फ्लाई करती हैं। ठीक है भाई। अपना जो फ्लाईवे का इनका जो डिस्टेंस होता है कुछ बर्ड्स का तो हजारों किलोमीटर की तादाद में होता है। तो ऑब्वियस सी बात है, सिर्फ एक डायरेक्शनल कैपेबिलिटी के बेसिस पे या एक कंपास कैपेबिलिटी के बेसिस पे ये इतने बड़े डिस्टेंस को ट्रेवर्स नहीं कर सकते। कहीं ना कहीं इनके अंदर इनका खुद का कोई इंटरनल ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम है जो कि इनको एग्जैक्ट उस लोकेशन का आइडिया देना है, देता है जो जहाँ पे इनको पहुँचना है। वहाँ पे सिर्फ मैग्नेटिक सिस्टम एक्ट नहीं करता है, सन का डायरेक्शन, स्टार्स का ओरिएंटेशन, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट लैंडमार्क्स जिनको ये चिड़ियाएँ जानती हैं, ये सब चीजें भी इन चिड़ियाओं की मदद करते हैं। फिर कहीं ना कहीं कुछ बर्ड्स के जो इंडिविजुअल ऑर्गन्स होते हैं ना, उनकी भी नेविगेशनल एबिलिटी बहुत तगड़ी होती है। जैसे कि बर्ड्स की जो आँखें होती हैं वो उनके ब्रेन के एक रीजन जिसका नाम है क्लस्टर एन, उसके साथ लगातार इंटरेक्ट करती हैं। तो जो बर्ड्स की आँखें हैं वो ब्रेन के रीजन क्लस्टर एन के साथ लगातार कोऑर्डिनेट करेंगे और उस कोऑर्डिनेशन के दम पे ये पता चल जाएगा इनको कि इनका नॉर्थ जाने का रास्ता क्या है। फिर कहीं ना कहीं बर्ड के इनर ईयर में न्यूरॉन्स में कुछ टाइनी अमाउंट्स ऑफ आयरन होता है, ये आयरन भी इनकी मदद करता है, इनकी नेविगेशन एबिलिटी को और प्रिसाइज करता है। कुछ स्टडीज तो ये भी बताती हैं कि जो चिड़िया की चोंच होती है, जो बर्ड की बीक होती है, वो भी उसको एग्जैक्ट पोजीशन बताने में मदद करती है। तो बहुत सी चीजें हैं, ठीक है ना। कहीं ना कहीं एक बर्ड के अंदर एक ओल्फैक्टरी मैप बन जाता है। और जी हाँ, मैं ओल्फैक्टरी की बात करता हूं। ओल्फैक्टरी मतलब स्मेल करने की ताकत। देखिए सर, रिसर्चर्स का तो ये भी बोलना है कि ये जो बर्ड्स होते हैं, जो जानवर होते हैं, ये अपनी स्मेल करने की ताकत का प्रयोग करके एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करते हैं। तो एक ओल्फैक्टरी मैप मतलब एक स्मेल के हिसाब से भी ये पता कर सकते हैं कि एग्जैक्टली एक समय पे कहाँ पे हैं और इनको वहाँ से किस तरफ पे जाना है। ये पीडीएफ मैं आपके लिए अवेलेबल करवा दूँगा। यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि एक चिड़िया के एग्जैक्टली कौन-कौन से पार्ट्स हैं जो कि उसको किसी दूसरी जगह पे जाने में मदद करेंगे, अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड को पता करने में मदद करेंगे। तो ये चीज हमने देख ली। अब हम लोग बात कर लेते हैं थोड़े अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड की। शुरुआत में तो मैंने बेसिक आइडिया दिया ही था आपको अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड का। जियो magnetism नाम का जो टॉपिक है ये क्या है? This is basically the study of the dynamics of earth magnetic field. Earth का मैग्नेटिक फील्ड अर्थ के आउटर कोर में प्रोड्यूस होता है, inner core, outer core, layers of the earth, ये मैं आपको बता चुका हूं। आप यूट्यूब में सर्च मारिए अर्थ लेयर्स Harshit Dwivedi के साथ, वहाँ पे मैंने वीडियो बना रखी है earth layers, crust, mantle, core, asthenosphere, Moho और गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी क्या होती है, ये सब मैंने आपको पहले ही समझा रखा है इंग्लिश हिंदी दोनों में। तो आप यूट्यूब में सर्च मार के इस वीडियो को देख सकते हैं। जो भी टॉपिक सर्च मारिएगा, मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ सर्च मारिएगा, तो उससे रिलेटेड मैंने वीडियोस बनाई है या नहीं बनाई है।
ये आपको पता चल जाएगा। ठीक है, अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड की एक बड़ी खास बात है कि ये हर साल वॉन्डर करता है और फ्लिप करता है। जैसे आपको पता है कि एक एग्जैक्ट पॉइंट पे अर्थ का ज्योग्राफिक नॉर्थ पोल है और एक एग्जैक्ट पॉइंट पे अर्थ का ज्योग्राफिक साउथ पोल है। अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है ना, वो हर साल वॉन्डर करता है। हर साल आप कह सकते हो कि एक साल में जो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है वो 9 किलोमीटर से वॉन्डर कर जाता है। तो अगर एक जगह पे ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल है इस साल, तो हो सकता है अगले साल वो 9 किलोमीटर दूर कहीं बना हो। और अब तो अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो 50 किलोमीटर प्रति ईयर की स्पीड से वॉन्डर कर रहा है। यानी इस समय पे जो अर्थ का मैग्नेटिक नॉर्थ पोल है, अगले साल हो सकता है वो 50 किलोमीटर दूर चला जाए। ठीक है, इसके चलते आप देखिए कि world magnetic model, world magnetic model ने रिसेंटली मैग्नेटिक नॉर्थ पोल की लोकेशन को रीडिफाइन किया था। क्योंकि ये जो मैग्नेटिक नॉर्थ पोल है किसी एक पर्टिकुलर जगह पे नहीं होता है, ये लगातार चेंज होता रहता है। और अभी एक ट्रेंड देखने को मिला है कि अर्थ का मैग्नेटिक नॉर्थ पोल जो कि कैनेडियन आर्कटिक में है, वो कहीं ना कहीं रशिया के पास जाता नजर आ रहा है। यानी आर्कटिक का वो इलाका जो रशिया के पास आ रहा है वो वहां जाता नजर आ रहा है। और इस शिफ्टिंग जियोमैग्नेटिक फील्ड के बहुत से कंसीक्वेंसेस होने वाले हैं। ये जो बर्ड्स का और जो जानवरों का एक जगह से दूसरी जगह जाने वाली जो नेविगेशन है, सर्वेइंग है, देखिए जानवरों का एक जगह से दूसरी जगह जाना ये तो देखिए अफेक्ट होगा ही होगा। तो बर्ड्स, सालमन, सी टर्टल्स ये अपनी रूटीन जर्नी के दौरान खो सकते हैं। दूसरा, ह्यूमंस भी बहुत तरीके की नेविगेशन और सर्वेइंग टेक्निक्स को अडॉप्ट करते हैं, वो भी हैम्पर हो सकती हैं। जियोफिजिकल एक्सप्लोरेशन हैम्पर कर सकता है चूंकि हम मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स का इस्तेमाल करते हैं। इलेक्ट्रिक पावर यूटिलिटीज के साथ ये magnetic lines of force interfere कर सकती हैं। कम्युनिकेशन सिस्टम्स के साथ, स्पेसक्राफ्ट के साथ ये magnetic lines of force interfere कर सकती हैं। ठीक है, फिर आपको मैं एक बात बता दूं, अर्थ की सोलर रेडिएशन और कॉस्मिक रेज जो अर्थ की तरफ आती है उसको डिफ्लेक्ट करता है अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड। अभी अर्थ का मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ चेंज होगा तो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ जो फोर्स हैं, जो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स हैं अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के, उनका ओरिएंटेशन बदलेगा। ओरिएंटेशन बदलेगा तो जो सोलर रेडिएशन सन की तरफ से आ रही है उनको डिफ्लेक्ट करने का तरीका भी बदलेगा। और ऑरोरा बोरियालिस और ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस के बारे में आपने सुना होगा, वो जो डांसिंग लाइट्स होती हैं जो कि आपको आर्कटिक और अंटार्कटिक के इलाके के पास नजर आएंगी। ये जो डांसिंग लाइट्स होती हैं जिनको आप नदर्न लाइट्स और सदर्न लाइट्स भी बोलते हो, ये जो स्पेक्टेकुलर इवेंट्स होते हैं ना, ये कुछ पर्टिकुलर जगहों पे पाए जाते हैं। तो जब आप इन लोकेशंस पे जाओगे, ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप फिनलैंड में जाके इन लोकेशंस को देख सकते हो, आप रशिया में मुरमांस्क में जाके इन लोकेशन को देख सकते हो, बहुत सी जगह है दुनिया में, आप आइसलैंड जाके देख सकते हो, डेनमार्क में बहुत सी जगह है वहां पे जाके देख सकते हो। तो कुछ पर्टिकुलर जगहों पे ये जो डांसिंग लाइट्स हैं वो पाई जाती हैं। आगे आने वाले समय में जितनी तेजी से जो मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ बदलेगा, एग्जैक्टली ये जो डांसिंग नॉर्दर्न और सदर्न लाइट्स हैं ये कहां पे प्रिसाइजली ज्यादा देखी जा सकती हैं, इनकी लोकेशन भी बदल जाएगी। समझ गए? तो मैग्नेटिक नॉर्थ पोल और मैग्नेटिक साउथ पोल के बदलने के चलते बहुत सारे एसोसिएटेड हमारे मैन मेड इंस्ट्रूमेंट्स का जो काम करने का तरीका है वो भी बदलेगा।
नेचुरल फिनोमिना भी बहुत सारे बदलेंगे और ये जो बर्ड, सैल्मन और सी टर्टल्स हैं ये कैसे अपना नेविगेशन करेंगे, हो सकता है अपने नेविगेशन के दौरान ये रास्ता भटक जाए तो उसके साथ भी वो धीरे धीरे अडॉप्ट करेंगे। तो ये सब चीजें मैग्नेटिक नॉर्थ पोल के शिफ्ट करने से होंगी। तो हमने ये देखा है कि भाई Magnetic poles अगर शिफ्ट करते हैं तो उससे क्या होता है, ठीक है। जो एक बर्ड्स होती हैं, जो जानवर होती हैं, वो मैग्नेटिक पोल की मदद से अपने प्रिसाइज लोकेशन को कैसे पता करते हैं, तो इन सब चीजों को हमने यहाँ पे समझने की कोशिश की। आशा करता हूँ आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे सीखने को मिला होगा। Thank you for watching friends, have a great day, good.